नमस्कार दोस्तों मैं दैली से सुभम स्वागत करता हूँ आप सभी का इस नई वीडियो में जैसे कि आज मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में कि यू सोल का बीए प्रोग्राम इंगलिस ओनर्स पॉलिटिकल साइंस ओनर्स जो भी है जितने भी इस मतलब की जो भ सबस्क्राइब करें वेडियो करें तो अपन चलते हैं क्रोम में ठीक है क्रोम में आपनको सर्च करना है तो मैं यहां सब्सक्राइब कर लेता हूँ आप को यह स्क्रीन पर दिख रावगा तो यहां से या सीमेंटजिवृ वेबसाइट का उप्षन ओठा लिया तो आपको सबसे नीचे खुरना है तो थोड़ा ऑन-larine classical च्लिक करेंगे देखो वीडयो छोड़ निया जाना थोड़ी सी बड़ी वीडयो बने यहीं अब को přिष्केन बहूत असान तरिकी सब पता दूगा तो आप इसमें नीचे आएंगे तो यहां पर देखेंगे दरस एक दो जार- साथ दिने login to join का option आ रहा है तो हमें क्या करना है सबसे पहले जिसके पास बीए प्रोग्राम है जैसा जो subject है यहां पर देख लो वहां पर आपको select कर लेना है और आगे मैं देखो यहां पर join to login है तो जैसे मेरे पास बीए honors political science है तो मैं एक वर उपर देख लेता हूं जैसे मान के चलो यह बीए प्रोग्राम फर्स सेमेस्टर इंग्लिस स्काइटिक है तो यह भी 10 से 11 के बीच होगा तो आपको कहकरना है join to login पर click कर देना है जैसे ही आप click करेंगे तो यहां पर आपको soul का roll number डालना है कौन सा soul का roll number डालना है वो आपको मैं बता दे रहा हूं आप अपने free slip पर जाएंगे तो उसमें आपका barcode plus soul roll number लिखा रहता है तो आप barcode और soul roll number यहां पर paste कर देंगे दोनों जगा ठीक है इसको paste करने के बाद जैसे आप इसे paste कर लेंगे तो आपका जो है आपके सामने वो आ जाएगा एक notice आ जाएगी यह मैंने कर लिया है पहल Microsoft team login ID आपका login ID and default password यह है जिसे आप बाद में change भी कर सकते हैं you will be not available join class without join ID and password अगर आपके पास यह join ID and password नहीं है तो आप इसे join नहीं कर सकते हैं और play store से कैसे download करें अगर आपके पास PC है तो उसका भी link नीचे दिया हुआ Microsoft.com देख सकते हैं और यह जो play store से अगर आप simply Microsoft team तो तुरंत आजाएगा 40-50 MB का होगा ज्यादा का नहीं होगा तो यह चीज़ी ती अब आपको करना क्या है अब इसे login कैसे करना आप जैसे ऐसा कुछ आएगा Microsoft team इस पर प्लिक करेंगे तो आपको एक free login करने option आएगा ठीक है सुन लो इसमें मैं दिखा नहीं रहा हूँ यह जो उपर में मेरा लिखा वह दिख रहा है आपको तो आपको यहां से copy करके simply एक मेंचा यहां पर paste कर देना ठीक है फिर आप उसे next करके done करेंगे तो आपको password मागएगा तो आपको password जो यहां पर लिखा पड़ा यह password आपको दे देना है इसमें जैसे password करेंगे तो यह भी नहीं पता है इसमें कैसे यूज करेंगे तो यहां पर कुछ options आते हैं चैट का options आ जाता है आप यहां क्लिक करते हैं तो इसमें सब जाता काम की चीज़ें नहीं है फिर में आपको बता देरों इसमें कैसे आएगा Teams पर क्लिक करेंगे जैसे कोई भी update या notification आएगी तो यहां पर टेम्स पर आ जाता है और कोई assignment मिलेगा आपको तो यहां पर आएगा वो ठीक है और यहां more पर क्लिक करतें तो call वगएर है और फाइस वगएर जैसे कि मानके चलो कोई calling ही चाल दिया मैंने भी use नहीं गया देखते है use होता है कैसा होता है जैसा होगा मैं live update आ बहुत असान तरीके समझ में समझा दिया है अगर आपको समझ में नहीं आया तो आप एक बास फिर से वीडियो को रेपीच करें प्लीज स्कीप करें तो आपको समझ नहीं आएगा कुछ छूट जाएगा फिर आप आकर बोलोगे पता नहीं भाई किसकी वीडियो देख ली अगर आप लोगों को हमारी वीडियो अच्छे लगती है तो फ्लीज वीडियो को लाइक करें कमेंट करें सेर करें चैनल को सब्सक्राइब ले अगर इससे कोई कोश्चन है आप से कुछ पूछन आए मुझसे तो आप कमेंट बॉक्स या आप मुझे इंस्टाग्राम को पर स सब्सक्राइब कर सकते हैं बस आज के लिए तना है अगली वीडियो में तब तक लिए चाहिए और बाए बाए